खरगोन जिले के उन थाना शेत्र के ग्राम मोठा पूरा में बुधवार सुबह घर से खेलने निकले तीन बच्चों का शव कुए में मिलने से संसनी फैल गई तीनों बच्चे आपस में रिष्तेदार होकर सुबह घर से निकले थे इसकुल समय के बाद भी नहीं लोटने पर परिजनों ने तलाश की तलाशते हुए परिजन जब ग्राम के गायतरी मंदिर के समीब बने कुए के पास पहुचे तो बच्चों के चपल दिखाई दिये इस तक विक्रम के पिता ने बताया तीनों बच्चे इसकुली शात्र थे हम हाथसे के समय मजदूरी पर गए हुए थे बच्चों के देर तक घर नहीं लोटने पर उन्हें तलाश ने निकले थे तीनों के शोव मिलने के बाद परिवार में मातम पसरा हुआ है सेगाओं से संज कोई कर रहे थे तो महां पर फोन आया कि सुबह के बच्चे गाये थे तो फिर महां से हम आपस आए फिर दूंगे तो आस पास तो किदर नहीं मिले फिर दूंटे वहां गड़्डे के पार गए हैं वहां बाहर चपल और जूते उतार के रख दिये हुए तो चपल देथा त शुदे तो पिर मिले वच्चे वच्चे तुमारे गया ना में है वहां से रमलाल नमारे कि मेरा बड़ां और मेरा यह मामा का लड़का है इसका रिसका तो तीनों परिवार के हैं एक साथ गया है और मेरा लड़का है जो वांस वह पाची में और इसका लड़का तीसरी में अभी एस्पिटाल से सुषना मिली है कि तीन बच्चे गराम मोटा पुरा इंकि उन थाना सेट्रिके अंदर है जिनको आए गया है जिनकी पानी में दूबने से मोटाना बता है जा रहा है इन में नाम है एक का विक्रम पिता घंचाम भील उम्र तेरा साल और तीसरे का नाम है वंच पिता रविंद्र जाती भील, उम्र नो सल यह सभी निवासी मोटापूरा के हैं कि अभी जानकारी एकत्रीट की जाएगे जाएंस में प्राड़मिक जानकारी जिदेनी मेल पाई है क्या साम इस्पक्तर राज़न रावाशा थाना उन कि यह ग्राम बंचाइट मोठा पुरा के इंगली पुरा नाओं के बच्चे हैं गायत्री मंदिर के पिछे तो थोड़ी दोएरबाद इस्प्राइम होगा तो इनसे घरवाली को ढूंदे लगे पता चला कि उनको चपल उपल कुए के बाहर दिखे उन्होंने डूपके निगाला थी बत्ते तीन थे कुए के अंदर तीनों की मोट होगी इनकी 10 से 15 साल की वीची में तीनों बच्चे अठ तस और ना यह गतना हमको वालूम पढ़ी है सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुलें